Hello and welcome to the Netset Corner YouTube channel. आज इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ यहाँ पर डिस्कस करेंगे एमफिल एडमिशन के बारे में, जो जादवपुर यूनिवर्सिटी कोलकाता से निकल कर आया है। जादवपुर यूनिवर्सिटी से यहाँ पर टू इयर्स का एमफिल कोर्स होता है। देखिए, faculty of interdisciplinary studies law and management में आया है। और सब्जेक्ट देख लीजिए किन किन सब्जेक्ट में है। इसमें ये तो सब्जेक्ट नहीं है, डिसिप्लिन है। Cognitive science, linguistic, oceanography and coastal management and women studies, in discipline में आया है। तो कौन कौन सब्जेक्ट, किन किन सब्जेक्ट में आप फॉर्म फिल कर सकते हैं मास्टर डिग्री में, सब कुछ यहाँ पर डिस्कस करेंगे दोस्तों। और यहाँ पर आपको ये भी दिखाएंगे कहाँ पर आप फॉर्म फिल करेंगे, कहाँ से ये पीडीएफ फाइल आपको मिलेगा, सब कुछ दोस्तों आपको दिखाएंगे। तो आप वीडियो को वीडियो पूरा देखें, एंड तक जरूर देखें, सब कुछ आपको पता चल जाएगा। और आप यहाँ पर देखिए दोस्तों, लास्ट डेट है जनवरी थर्टीन, तेरह तारीख जो है लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने का। ओके दोस्तों, और आपका online टेस्ट होगा गूगल फॉर्म के थ्रू। और दो सब्जेक्ट का ऐसा भी है जो online तो आपको क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा, लेकिन गूगल फॉर्म में एग्जाम नहीं होगा। आपको हैंड रिटन मतलब हाथ में लिखना होगा पेन के साथ, इसमें ए फोर साइज पेपर में आपको लिखना होगा, फिर पीडीएफ फाइल बना के आपको सबमिट करना होगा, ईमेल एड्रेस में सेंड कर देना होगा, ठीक है। और यहाँ पर देख लीजिएगा, faculty of interdisciplinary studies law and management, इस फैकल्टी इस फैकल्टी से आपका एमफिल एडमिशन की नोटिस आया है। तो आपको दिखाते हैं सब कुछ। अब दोस्तों देखते हैं डिटेल नोटिफिकेशन क्या है। फर्स्ट ऑफ ऑल देखेंगे important instruction. First of all master degree होना चाहिए पर्टिकुलर एनी सब्जेक्ट में, एक सब्जेक्ट में। आ, और अगर आपका कुछ वेरिफिकेशन की टाइम डॉक्यूमेंट जब वेरीफाइड होगा, ठीक है, उस टाइम अगर कुछ आपका जो है इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन मिलता है तो आपको एडमिशन नहीं मिलेगा। हालांकि अगर आपका एडमिशन हो जाता है तब भी कैंसिल हो जाएगा एडमिशन। तो अच्छे से इन्फॉर्मेशन डालिएगा online fill form fill up जब करेंगे तब। जिसका मास्टर डिग्री कंप्लीट नहीं हुआ है यानी रिजल्ट नहीं मिला है उसको एडमिशन नहीं मिलेगा, यहाँ पर बोल दिया है। तो यहाँ पर सब कुछ आप देख लीजिएगा अच्छे से। और नीचे देखते हैं for person with disability category का, यहाँ पर मिनिमम जो परसेंटेज दिया गया है फोर्टी परसेंटेज डिसेबिलिटी होना चाहिए। इसके बाद जो है पर्सन विद डिसेबिलिटी कैटेगरी में वो आ सकता है। और S T S C category का यहाँ पर देख लीजिए, जो वेस्ट बंगाल से S T S C category से बिलोंग करता है उसी को ही बस रिजर्वेशन कोटा की सुविधा मिलेगा, बेनिफिट मिलेगा, अदर्स स्टेट का स्टेट का नहीं मिलेगा। और कम से कम दस साल यहाँ पर वेस्ट बंगाल में होना चाहिए, डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी होना चाहिए।
दोस्तों ओबीसी सर्टिफिकेट देख लीजिए, OBC A, OBC B category के लिए जो इशू डेट होना चाहिए earlier, not earlier than December 2019, ठीक है दोस्तों। तो आपका अगर आप पहले से, आपका पहले का है, ठीक है, 2014 या 15 का है या उससे भी पहले का, तो आप रिन्यू कर लीजिएगा, ठीक है। रिन्यू करके आपको सबमिट करना होगा at the time of admission. और जो वेस्ट बंगाल से बाहर बाहर के यानी अदर्स स्टेट से बिलोंग करता है वो उन लोगों को सुविधा नहीं मिलेगा। और दोस्तों एडमिशन के टाइम पे आपको एंटी रैगिंग फॉर्म भी डालना पड़ेगा। और एलिजिबिलिटी कंडीशन देख लीजिए, जनरल कैटेगरी के लिए 55% मार्क्स होना चाहिए और OBC, ST, SC, PD category से जो स्टूडेंट्स बिलोंग करता है उन लोगों को चाहिए 50% मार्क्स, 5% रिलैक्सेशन दिया गया है। और जिन्होंने 1991 से पहले मास्टर डिग्री कंप्लीट करके रखे हैं उन लोगों का भी 5% रिलैक्सेशन है, 50% चाहिए मार्क्स मास्टर डिग्री में। आप देखते हैं किन किन सब्जेक्ट में आया है। एम फिल कोर्स इन यहाँ पर देख सकते हैं कोर्स दिया गया है और relevant subject linguistic, linguist subject में जिसका लिंग्विस्टिक सब्जेक्ट में ही मास्टर डिग्री है उन स्टूडेंट यहाँ पर फॉर्म फिल कर सकते हैं। ओशनियोग्राफी एंड कोस्टल मैनेजमेंट में देखिए science faculty, science science faculty से स्टूडेंट्स फॉर्म फिल कर सकते हैं। Fisheries science, economics and geography subject से यहाँ पर फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगर आप जियोग्राफी से बिलोंग करते हैं तो आप oceanography and coastal management subject में फॉर्म फिल कर सकते हैं। दोस्तों वुमेन स्टडीज़ में देखिए किसी भी डिसिप्लिन से हैं यहाँ पर फॉर्म फिल कर सकते हैं, किस, किसी भी सब्जेक्ट से यहाँ पर फॉर्म फिल कर सकते हैं। और कॉग्निटिव साइंस में भी एनी डिसिप्लिन लिखा है, किसी भी सब्जेक्ट में इंजीनियरिंग, मेडिसिन, साइंस, आर्ट्स सब स्टूडेंट्स यहाँ पर फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों सीट के बारे में। लिंग्विस्टिक सब्जेक्ट में 10 सीट दिया गया है, ओशनियोग्राफी एंड कोस्टल मैनेजमेंट में 10 सीट और वुमेन स्टडीज पे 18 सीट, कॉग्निटिव साइंस में 3 सीट यहाँ पर दिया गया है। तो अच्छा खासा सीट है, यहाँ पर इजीली एडमिशन मिल जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर, सिलेक्शन कैसे होगा। अब दोस्तों बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। यहाँ पर सब्जेक्ट दिया गया है और यहाँ पर देखिए वेटेज दिया गया है, 70% वेटेज रहेगा दोस्तों। online एडमिशन टेस्ट जो होगा, online टेस्ट होगा दोस्तों, ठीक है, पहले ही बता देता हूँ आपका online टेस्ट होगा। 70% वेटेज दिया गया है online टेस्ट को और 30% वेटेज दिया गया है online इंटरव्यू को। तो और यहाँ पर टाइम ड्यूरेशन देखिए, दो घंटे दिए गए हैं linguistic, women study and cognitive science subject के लिए। दो घंटे एग्जाम होगा linguistic, women study and cognitive science subject में, और एक घंटा की एग्जाम होगा वन आवर की oceanography and coastal management subject में। और यहाँ पर देख लीजिए इंस्ट्रक्शन क्या दिया गया है online एडमिशन टेस्ट के बारे में। Cognitive science, oceanography and coastal management के लिए गूगल फॉर्म के थ्रू एग्जाम होगा। गूगल फॉर्म के लिंक मिलेगा 10 मिनट पहले एडमिशन टेस्ट की जब कमेंसमेंट जब शुरू होगा, ठीक है, उससे 10 मिनट पहले आपको यूनिवर्सिटी वेबसाइट में मिल जाएगा। और दोस्तों आपको एप्लीकेशन नंबर भी लिखना होगा। प्री असाइंड प्लेस में एक पर्टिकुलर जगह दिया जाएगा आप एप्लीकेशन नंबर डालने के लिए, वहाँ पर आपको वो भी लिखना होगा गूगल फॉर्म में, ठीक है दोस्तों। और women studies and linguistic subject के लिए थर्टी मिनट पहले ही आपका क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा यूनिवर्सिटी वेबसाइट में। यहाँ पर गूगल फॉर्म में एग्जाम नहीं होगा। आपको A four size paper, white paper लेकर बैठना होगा। ब्लैक और डार्क ब्लू इंक पेन में आपको लिखना होगा। और एप्लीकेशन नंबर एवरी पेज में लिखना होगा along with the page number, page number भी लिखना होगा। After examination answer script, answer script का जो ए फोर साइज का आपका जो पेज है, आंसर स्क्रिप्ट है, उसको सेव करना होगा, स्कैन करना होगा। स्कैन करके जेपीईजी जेपीजी पीडीएफ फॉर्मेट में ऑन सिंगल फाइल में, ऑन सिंगल फाइल में आपको सेव करना होगा। और उस स्कैंड कॉपी को ईमेल कर देना होगा। ईमेल एड्रेस दिया जाएगा आपको इसमें आंसर शीट में, क्वेश्चन पेपर, क्वेश्चन पेपर में आपका ईमेल एड्रेस, आपको ईमेल एड्रेस दिया जाएगा, उसमें आपको सेंड करना होगा within thirty minutes of the completion of the admission test. और जो विजुअली इम्पेयर्ड स्टूडेंट्स है वो वॉइस रिकॉर्डिंग सेंड कर सकते हैं as per the ministry education guidelines. और यहाँ पर नोट दिया गया है, अगर आपका एप्लीकेशन नंबर गलत आप प्रोवाइड करते हैं तो आपका आंसर शीट जो है कैंसिल हो जाएगा। दोस्तों दोस्तों अब दिखाते हैं आपको कहाँ पर आपको ये पीडीएफ मिलेगा और कहाँ से आप online फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब चलते हैं यूनिवर्सिटी वेबसाइट में। तो दोस्तों मैं अभी भी हूँ Jadavpur University वेबसाइट में। यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके जैसे ही आएंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं एडमिशन। तो किसी भी एक नोटिफिकेशन में क्लिक करेंगे तो नीचे थोड़ा आएंगे आपको मिल जाएगा। एक मिनट दिखाता हूँ मैं आपको कहाँ है। हाँ, यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, online sorry admission notice for two years MPhil courses in cognitive science, linguistic, oceanography and coastal management and women studies. तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको ये थोड़ा एडवर्टाइज मिल जाएगा, नोटिफिकेशन। यहाँ पर देख सकते हैं शॉर्ट में, अभी आपको मैं दिखाता हूँ डाउनलोड करके। तो ये आपको मिल जाएगा।
ये वाला। अभी दिखाते हैं कहाँ से आप फॉर्म फिल करेंगे। तो नीचे यहाँ पर दिया गया है, एक minute, online link for application, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके पास एक विंडो निकल के आया आएगा और यहाँ पर क्लिक करेंगे M Phil under faculty of I S L M, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद राइट हैंड में देखिए eligibility criteria, selection procedure, how to apply and login. तो आपको यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मिल जाएगा, सिलेक्शन प्रोसीजर मिलेगा यहाँ पर, और यहाँ पर हाउ टू अप्लाई कुछ गाइडलाइन दिया जाएगा कैसे फिल करेंगे, और यहाँ पर लॉगिन। हाउ टू अप्लाई में ही आपको मिलेगा online एप्लीकेशन करने का लिंक। तो नीचे जैसे ही आएंगे आप तो यहाँ पर देख सकते हैं click here for online registration. तो यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप फॉर्म फिल यहाँ पर इजीली कर पाएंगे। दोस्तों देख लीजिए इंटरफेस ऐसे है। तो इतना ही दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।